आइए आज हम सब l ke uccharan ke niyam जानते हैं। यूं तो बचपन में ही हम सबको बता दिया गया था कि L को हिंदी में ल कहते हैं, जैसे लेफ्ट, लोटस, लेकिन अब ये जानना भी जरूरी है किसी भी वर्ड में L kab silent रहता है। आइए जरा इसके रूल देखते हैं। जब D, F, K और M से पहले L आता है तब L silent रहता है। आइए एक एक लेटर को उसके एग्जाम्पल से समझते हैं। जैसे D से पहले अगर L आएगा तो L silent रहेगा। एग्जाम्पल देखिए, should, would, could, इन सब में D से पहले L आया है इसलिए L silent है। लेकिन ध्यान दीजिएगा, एक्सेप्शन तो हर जगह रहते हैं, यहाँ भी एक्सेप्शन है। कुछ वर्ड ऐसे भी हैं जिनमें D के पहले L आने पर L silent नहीं रहता है, जैसे वाइल्ड, चाइल्ड। ये सब एग्जाम्पल हम लोग बचपन से जानते हैं। चाइल्ड मतलब बच्चा, वाइल्ड मतलब जंगली। M से पहले L आने पर भी Silent होता है L, जैसे आमंड, काम, बाम, पाम। यहाँ ये ध्यान दीजिए, आमंड यानी बादाम, इसको कई लोग इसका तेल खरीदते वक्त कहते हैं आलमंड का तेल दे दीजिए। अरे नहीं भाई, आमंड का तेल। और देखिए F से पहले भी L आने पर L silent होता है, जैसे हाफ, काफ। और तो और K से पहले भी L आने पर L silent होता है, जैसे टॉक, वॉक, चॉक, फॉक। देखिए ये सब वर्ड हम लोग बचपन से बोलते आ रहे हैं। टॉक मतलब बात करना, वॉक मतलब टहलना, लेकिन हमने कभी ध्यान ही नहीं दिया कि अरे के के पहले L जो है वो Silent, यानी ये रूल है के के पहले जब भी L आएगा उस वर्ड में तो L silent रहेगा। अच्छा, English alphabet का तेरहवां लेटर है M। इसके भी उच्चारण के ढेरों नियम है कि M को यम कहा जाता है या M कहा जाता है या M कहा जाता है, और क्या M भी कहीं Silent होता है। इन सब का डिस्कशन हम लोग नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, और अगर आप चैनल को सब्सक्राइब कर चुके हैं तो प्लीज़ कमेंट करके बताएं कि आपको वीडियोस लगी कैसे। हाँ, लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों।